नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, बहुत अच्छी बात है कि पीएम modi ने हार के बाद टीम इंडिया के खिलाड़ियों से ड्रेसिंग रूम में जाकर मुलाकात की, खिलाड़ियों की हौसला अफजाई की कि हार जीत तो खेल का हिस्सा है, आप पूरे टूर्नामेंट में बहुत बढ़िया खेले। देश के प्रधानमंत्री के ऐसे जेस्चर की हर किसी को तारीफ करनी चाहिए, लेकिन modi जी के अंधभक्त क्या कर रहे हैं? टीम इंडिया के खिलाड़ियों को नीचा दिखाने का काम कर रहे हैं। जिन खिलाड़ियों ने अनेक मौकों पर देश का नाम रोशन किया, उन खिलाड़ियों को ट्रोल कर रहे हैं। suryakumar yadav, जिन्हें दुनिया भर में 360 डिग्री बल्लेबाज के नाम से जाना जाता है, जिन्होंने भारत को अनेक मैच कम से कम टी ट्वेंटी मैचों में तो जिताए हैं और इस वर्ल्ड कप में भी इंग्लैंड के खिलाफ अच्छी पारी खेली थी। suryakumar yadav को पर्याप्त मौके नहीं मिल पाए, लेकिन फाइनल मैच में उनका बल्ला नहीं चला तो अंधभक्त उनके पीछे पड़ गए हैं। पहले आपको सुनाता हूं कि suryakumar yadav ने कहा क्या। suryakumar yadav ने World Cup Final में हार के बाद आप ट्वीट देखिए suryakumar yadav का क्या कहा। हार्ट ब्रोकन, यानी दिल पूरी तरह से टूट गया है और इसकी भरपाई में कुछ समय लगेगा, ये कहते हैं suryakumar yadav. तो suryakumar yadav ने आगे अपनी टीम के बारे में लिखा कि जीत और हार में हम सब एकजुट रहते हैं और suryakumar yadav ने अपनी दिल की बात कही कि वो पूरी तरह से हार्ट ब्रोकन महसूस कर रहे हैं, यानी दिल टूटा हुआ महसूस कर रहे हैं। लेकिन खिलाड़ियों का जब हमें साथ देना चाहिए तो modi जी के भक्त, अंधभक्तों की ट्रोल आर्मी क्या कर रही है? दीपक शर्मा, जो कि मशहूर यूट्यूबर है, राइट विंग, अ, ट्रोल आर्मी के, कहते हैं कि रहने दे भाई, देख लिया तेरा भी फुस्सी बम। इसके अलावा दीवान मेहरा कहते हैं कि भाई पहले च्विंगम चबाना बंद करो, आपका ध्यान गेंद पर नहीं रहता, शॉट कब मारते, पूरी टीम के आउट होने के बाद या सब ओवर खत्म हो जाने के बाद, कमाल है गुरु। इसके बाद एक और modi जी के, अ, समर्थन करने वाले और अंधभक्त ट्रोल आर्मी के सदस्य मनोज पांडे कहते हैं कि आपको रिटायर हो जाना चाहिए वनडे गेम से, आप खेल के लिए डिसग्रेस हैं। मतलब ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं कि आप खेल के लिए डिसग्रेस हैं। आगे लिख-, लिखते हैं कि हम आपकी वजह से हारे, यानी अकेले suryakumar yadav को मनोज पांडे ने हार का जिम्मेदार बता दिया। और इन सब की प्रोफाइल पर आप जाओगे तो सारे राइट विंग आर्मी के मिलेंगे, सारे modi जी के समर्थक मिलेंगे। suryakumar yadav को ट्रोल करने वाले इन अंधभक्त आर्मी के सदस्यों को जय शाह से सवाल करना चाहिए कि आपने फाइनल में ऐसी पिच क्यों बनाई। यह मैं नहीं कह रहा, मैं आपको दिखाता हूं रिकी पॉन्टिंग, नासिर हुसैन और माइकल वॉन जैसे दिग्गज खिलाड़ियों के बयान। रिकी पॉन्टिंग, माइकल वॉन और नासिर हुसैन ने फॉक्स क्रिकेट को इंटरव्यू में कहा कि इंडिया ने जो टैक्टिकल पिच तैयार की थी, जानबूझकर ऑस्ट्रेलिया को फंसाने के लिए जो घटिया पिच तैयार की थी, वो बैकफायर कर गई। ये क्रिकेट के जो लीजेंड क्रिकेटर हैं उनके बयान हैं। हो सकता है मेरी समझ क्रिकेट की इतनी ना हो, लेकिन आप रिकी पॉन्टिंग, माइकल वॉन और नासिर हुसैन जैसे खिलाड़ियों की समझ पर भी क्या सवाल उठा सकते हैं। और इन खिलाड़ियों का यह बयान दिखाता है कि फाइनल मैच में कितना ही घटिया पिच तैयार की गई तो suryakumar yadav क्या करें।
अब लोग कहेंगे कि यार ऑस्ट्रेलिया वालों ने तो चौके छक्के मारे, तो मैं पहले भी पहले वाले वीडियो में कह चुका हूं कि रात को औस पड़ती है, बल्लेबाजी आसान हो जाती है। जब Suryakumar Yadav बल्लेबाजी करने आए तो पहले तो ज्यादा विकेट गिर गए थे, उसके बाद आपके पास पांच छह आउट होने के बाद बल्लेबाज कौन है? मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव और मोहम्मद सिराज, यानी एक एक तरह से खत्म बल्लेबाजी है आखिर में। इन बल्लेबाजों पर आप 10 रन का भी भरोसा नहीं कर सकते, इसीलिए Suryakumar Yadav पर भारी प्रेशर था कि वो चाहकर भी बड़े शॉट खेलने की कोशिश नहीं कर सकते थे, बशर्ते आखिरी के 2-3 ओवर ना आ जाए। उसके बाद जब गेंद इतना रिवर्स स्विंग कर रहा हो, इतना स्लो आ रहा हो, तो Suryakumar Yadav भी कोई भगवान नहीं है, कोई मशीन नहीं है कि जब चाहे चौके छक्के लगा देंगे। वो भी एक इंसान है, एक मैच में किसी का भी बल्ला नाकाम रह सकता है। और सिर्फ Suryakumar Yadav क्यों, रोहित शर्मा के अलावा विराट कोहली ने कुछ शॉट लगाए थे पावर प्ले में, लेकिन जब रोहित शर्मा आउट हुए उसके बाद किस बल्लेबाज ने खुलकर बल्लेबाजी की, क्योंकि पिच भी आसान नहीं थी और फाइनल मैच का अलग दबाव था। तो Suryakumar Yadav से ज्यादा इन अंधभक्तों की ट्रोल आर्मी को जय शाह से सवाल करना चाहिए कि फाइनल मैच के लिए आपने अहमदाबाद का स्लो ट्रैक क्यों चुना, इतनी स्लो पिच क्यों बनाई गई कि बल्लेबाज एक एक रन के लिए तरस जाए। तो Suryakumar Yadav को ट्रोल करने से पहले बीसीसीआई और जय शाह से सवाल करना चाहिए कि ऐसी और टैक्टिक क्यों अपनाई जो हमें ही बैकफायर कर गई। Suryakumar Yadav जैसे खिलाड़ियों ने कई बार देश का नाम रोशन किया है, हमारा मनोरंजन किया है, हमने ही उन्हें 360 डिग्री बल्लेबाज का तमगा दिया। जब फाइनल में नहीं चल पाए तो इस तरह की ट्रोल आर्मी उन्हें नीचा दिखाने का काम कर रही है। आप Suryakumar Yadav की इस तरह की trolling को लेकर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।